हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को अनरियल के project सेटअप के बारे में बताऊंगा कि किस तरीके से अनरियल को सेटअप करते हैं। जब हम लोग पहली बार स्टार्ट करते हैं तो project किस तरीके से बनाते हैं। तो हम लोग एपिक गेम इंजन जो लॉन्चर है उसको क्लिक करेंगे। तो ये देखिए मेरा डेस्कटॉप पे जो लॉन्चर है इसको क्लिक किया तो ये ओपन हो गया। ओपन होने के बाद मेरा कुछ इस तरीके से जो है इसका यूज़र इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे इंजन वर्जन जो हमारा है 5.03 है। तो इसके सेटअप को हम लोग लॉन्च करेंगे। यहाँ से हमारा जो है अनरियल डायरेक्ट लॉन्च होता है। और यहाँ पे देखेंगे मैंने ऑलरेडी पहले से project बना रखा हुआ है। My project में देखेंगे तो बहुत से project बने हुए हैं। तो मैं आपको फर्स्ट जब स्टार्ट करते हैं तो किस तरीके से project को सेटअप करते हैं वो बताऊंगा। तो हम लोग यहाँ से लॉन्च कर लेंगे, अनरियल को लॉन्च करेंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए अब हमारा दिखा रहा है रनिंग। जब क्लिक करेंगे तो रनिंग दिखाएगा। ये थोड़ा सा प्रोसेस लेता है। जब हम लोग फर्स्ट टाइम कोई भी project बनाते हैं तो उसको स्टार्ट होने में, इंजन को स्टार्ट होने में टाइम लगता है। तो ये देखिए मेरा स्टार्ट हो रहा है। तो ये देखिए दोस्तों मेरा जो ये है अनरियल प्रोजेक्ट ब्राउज़र करके एक हमारा विंडो ओपन हो गया। यहाँ पे देखिए recent project, game, film, video and live event, architecture, automotive, इस तरीके के जो हमारे पांच पैलेट दिए हुए हैं। बट इसमें से हमारे चार यूज होते हैं। जो रिसेंट project होंगे, हमने जो सेव किए होंगे, वहाँ से हम लोग project को ओपन करते हैं। तो हमारे पास मेन जो है, जो चार होते हैं, इस विंडो को यूज़ करते हैं। तो मैं इसमें आप लोगों को फिल्म, वीडियो, लाइव इवेंट के बारे में बताऊंगा कि किस तरीके से इसको यूज़ करते हैं। इनमें जिस पे भी आप क्लिक करेंगे तो इनके अलग-अलग अपने प्रीसेट्स बने होते हैं कि किस तरीके से इनको यूज़ करना है। तो इनमें ऑलरेडी प्रीसेट्स बने होते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं अगर किसी एक पे क्लिक करता हूँ, जैसे अभी ये मेरा game का है, game पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए इसके बने हुए प्रीसेट्स हैं। उसी तरीके से फिल्म वीडियो पे भी अपने बने हुए कुछ प्रीसेट्स हैं। तो इसमें से जनरली हम लोग ब्लैंक यूज़ करते हैं, या अगर आपको ऑलरेडी कोई यूज़ करना है तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जो ब्लैंक है उसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे देखिए हमारा स्टार्टर कंटेंट पे चेक है। तो इसके बारे में मैं बताऊंगा आप लोगों को ये होता क्या है। स्टार्टर कंटेंट के अंदर हमारे कुछ बने बनाए शेडर्स होते हैं जो ऑलरेडी हमें मिल जाते हैं, हमें ज़्यादा काम नहीं करना होता है। अनरियल में बहुत से अच्छे शेडर्स होते हैं, तो स्टार्टर कंटेंट के अंदर वो सभी शेडर्स हमारे अवेलेबल होते हैं। तो इसको हमेशा चेक कर लीजिए अगर आपको शेडर्स यूज़ करने हैं। जैसे कि मान लीजिए ग्लास का शेडर हो गया, आपको कोई भी मटेरियल शेडर हो गए, तो इसमें बने बनाए शेडर्स अवेलेबल होते हैं स्टार्टर कंटेंट में, इसको हम लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा यहाँ पे देखिए ये project लोकेशन है, आप project लोकेशन दे सकते हैं और यहाँ पे project नेम, तो project नेम में अपना कोई भी project का नेम दीजिए और यहाँ पे हम लोग अपना एक नेम यहाँ पे हम लोग डाल लेंगे और लोकेशन हम लोग रख लेंगे, ठीक है। हम हमारा जो फिल्म है इसके अंदर हम लोग बना रहे हैं और यहाँ पे क्रिएट project कर देंगे। तो ये देखिए अब हमारा जो है अनरियल उस project को लॉन्च करेगा। तो देखिए दोस्तों ये मेरा जो है अनरियल ओपन हो गया है। इस तरीके का अनरियल का यूज़र इंटरफेस होता है जो 5.03 का है, इस तरीके से होता है। आपको नेक्स्ट वीडियो में नेविगेशन के बारे में बताऊंगा, किस तरीके से व्यूपोर्ट को नेविगेट करते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.